एक दो चीजे मैं आपसे कहना चाहता हूँ बदलाव की बात आपने कही नियम और कानून की बात मैं कहना चाहता हूँ कॉंग्रेस पार्टी एक ऐसा संगठन है दुनिया का सबसे बड़ा राजनेतिक संगठन है मगर इसमें नियम और कानून नहीं चलते है शायद एक भी नियम और कानून इस पार्टी में नहीं हम हर दो मिनट नए नियम बनाते हैं पुराने नियम को दबा देते हैं और यहाँ शायद किसी को भी नहीं मालूमू कॉंग्रेस पार्टी के नियम क्या है मज़ेदार संगतन है कभी-kभी मैं पूछता हूँ अपने आप से भाया ये चलता कैसे है इन दे एक्राफ इंडिस्विए अपर आ रहे हैं अभी उनसे में मिलूंगा चे कैंडिडेट है वह आपके लिए लड़ाई लड़ते हैं सब के सब सब के सब नाम लड़ाई लड़ते हैं कहा हैं उनके नाम सब के सब नाम लड़ाई लड़ते हैं कहा हैं उनके नाम इस मॉर्निंग आप इस मॉर्निंग आप इस मॉर्निंग और एक और बात सुन लिए जिए आजकल एक व्यक्ति हैं जो पूरे हिंदुस्तान में गुजरात की बात करते हैं गुजरात को अगर किसी ने खड़ा किया है गुजरात को किसी ने खड़ा किया है गुजरात को अमूल दिया है गुजरात को दूद दिया है तो इस तरफ देखिए इन महिलाओं ने दिया है गुजरात की महिलाओं ने दिया है अगर आप युवा कार्यकर्ता से बात करें, अगर आप महिला कॉंगरिस के कार्यकर्ता से बात करें, पहली बार वो कह रहे हैं कि भाई, मजा आया. और मैं यह जो मजा हैं, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं. मां पहुंग's अतानीशेर चर्दधा हूं, कहईते हिसके हैं, अ सबस्त्रादधा अटनीश मुट्स्तान गए। इस चीजएरे हैं ले तो हिस दो किताना चाहले हैं, अ मेझेस्ताना चाहले हम कुछैंग स। ऴुऴध स्विंदा कार्वरर्न चाहले हैं, वहाले हैं, क्यावेि okay, I don't see Swachh Bharat working very well huh what you think it's working yes, it's working okay no okay, let's ask another question do you think making India is working? yes do you think so? okay, let's ask another question yes, let's ask another question भरतिया समाज की एकता और देश के हितों के साथ समझोता नहीं करेगी मैं नए सरकार को अभी से बढ़ाई देती हूँ आपको क्या लगता है महिलाओं को क्या लगता है इस अपकी प्रश्टा चार किया बलतकर सोरी बलतकर गुजराथ इस बिगर दियुनाइटेश इंडिया इस बिगर देन यॉरोप और यॉनाइटेश पुट तोगेदर रावल जी काले दन के मुद्धे पर स्वामी राम देव तमाम तरह से घेरनी कोशिस कर रहे हैं कि चार सो लाग करोन रुपया बाहर है कबीर बदलने में देर लगती यह क्यों नहीं आ रहा हो है राम देव जी राम देव जी अपने चाहांट लोगों को काले जहन्टे लेकार मेरी मिति में भीज रहा है प्रेजिलोली हर मीटिंग में भीज रहे हैं वो सोचते हैं कि चार जंडों के साथ राहुल गांदी भाव जाएगा राहुल गांदी जंता की वाद सुनेगा चाहे कुछ भी हो जाएगा आप जंडे लगाओ गोली मारो मैं गाव में जा रहा हूँ कि अथीवागे हैं कि वोली जंडे लगाँ कि वोली जंडे बावागे हैं यूली आप प्रोभा इन देकाव व्जावा़ा हाँ उडे़ पावागे हैं स्पीकर मैडम स्पीकर मैडम स्पीकर मैडम स्पीकर मैं जैसी बेकार योजना मैंने कभी नहीं देखी ना रेगा मन रेगा मन रेगा महात्मा गांधी योजना कल मैंने आख बंद करी में सोच रहा था चितांबरम जी है अच्छी बात बुली आपको अच्छी लगी तो ऐसे थोड़ा मार दीजे हाता थोड़ा से मार दीजिए मार दीजिए एक बार मार दीजिए क्यों कस्थ हो रहा है आपको अगर अच्छी लगी मार दीजिए कि में किन इंडिया का बबबर शेर थियार किया आप काले रंग का बबर सेर उसके अंदर देखो ढ़नी ज़ता आप जा geld एको इंटर्नेट में देखो पापबर से टीवी में नेकों बबबर से मोधि जी का भाशन शुनो भबबर शेंups स्टेट जल जाता है बबर शेख पहले पेट्रोल एक सो तीस डॉलर प्रती बैरल हुआ करता था आज 35 रुपे प्रती बैरल है 35 डॉलर गल्ती कर दी गल्ती कर दी सही बात है फर्सों में भाशन सुन रहा था और मैं ऐसे एसे हिला अरुन जेटली ने यहां खुले हाउस में कहा कि भाईया मोधी जी की फेर और लवली योजना आई है अरे बोलने दो भाई बोलने दो हमारे समय आ गए नमस्तार आपने आपने सुना नहीं फेर और लवली फेर और लवली योजना के बारे में मैंने बोला पूछ ले ना आप इंसे मोधी जी ने वाइदा किया था कि एकॉनमी बिल्कुल डाउन जा रही है बया मैं आरे सका नहीं हूँ मैं गलतियां करता हूँ मैं गलतियां करता हूँ हों मिनिस्ट्री हमारी मास्टर है क्या लग यह सब्सक्राइब क्या पर पढ़ते हैं क्या अरब आपको तंखा नहीं देंगे कौन होते हैं वो तंखा तंखा सेंबली देती है तंखा दिल्ली की जनता देती है नरेंदर मोदी जी जी तंखा दिल्ली की जनता देती है एल जी की भी तंखा दिल्ली की जनता देती है वो कौन से गरूर में जी रहेंगे तंखा नहीं देंगे नरेंद्र मोदी जी समझ ले, मैं राहूल गांदीनी हूँ.